नमस्कार साथियों, मैं राजू राम राठौड़। मैं आज बीकानेर के हेमेरा गाँव में हूँ। मेरे सामने खड़े हैं तोलाराम जी खाती। इन्होंने यहाँ बहुत ही नवाचार करते हुए उन्नत विधि से 200 लीटर के जो नीले कलर के बैरल है, इसके अंदर आपने 10 बैरलों के अंदर जीवामृत बनाया है। और आज मेरे सामने मित्र जो खड़े हैं, इन्होंने यहाँ गोबर गैस की जो स्लेरी का जो डस्ट था, उससे हमने यहाँ जैविक तरल नत्रजन बनाया है। जैविक तरल नत्रजन को कारगर और असरकारक बनाने के लिए हमने दो उत्पाद शामिल किए हैं, मैं आपको बता देता हूँ।
खोल हाँ खोल।
मित्रों, मित्र जो एक छोटा सा बैरल खोल रहा है, इसके अंदर छाछ है पुरानी। मित्रों, छाछ के अंदर नाइट्रोजन होता है, कैल्शियम होता है। मित्रों, यह बैरल से हमने 20 लीटर इसके अंदर छाछ डाली है। तांबा युक्त छाछ नहीं मिली, लेकिन प्लेन ही छाछ है। इसके अंदर 20 से 25 किलो गोबर गैस का जो लिक्विड निकला था, तरल, वो इसके साथ बनाया है। मित्रों, यहाँ तोलाराम जी ने वेस्ट डिकम्पोजर की यूनिट एक शुरुआती तौर पर लगाई है। पहले आपने इस्तेमाल किया था, आप तोलाराम जी, पहले आपने इस्तेमाल किया था, लेकिन किसी कारणवश ये समय पर इनका सदुपयोग नहीं कर पाए थे और एक नई शीशी लेके आए हैं। मात्र दो किलो गुड़ डालकर ये आपने कल ही बनाया है वेस्ट डिकम्पोजर। आगे आपने जैविक उत्पाद जीवामृत बनाए हैं, उसका मैं आपको बता देता हूँ, अवलोकन करवा देता हूँ। ये बचा हुआ गुड़ का पानी है। ये गोबर, गोमूत्र, बेसन, गुड़ और पीपल के पेड़ के नीचे की मिट्टी, जिसे जीवामृत कहते हैं। छोटी यूनिट बनाकर किसान मित्र इसको मटके में बनाता है तो उसको मटका विधि कहते हैं। मित्रों, नाम दोनों का एक ही है। किसी ने अगर मटके में बनाया तो गाढ़ा बनता है तो उसको मिटका, मटका विधि कहते हैं, और अगर बड़े बैरल में बनाया तो उसको जीवामृत कहते हैं। मित्रों देखिए, 200 लीटर के आपने पाँच बैरल, छः बैरल जीवामृत बनाया है। ये 200 लीटर के छः जीवामृत बैरल है। आपने बहुत अच्छी मेहनत करके इसके लिए आपने एक छोटी सी जगह भी यहाँ बना रखी है।
और जीवामृत को कमाल है शाखा फुटी हर डाली में।
और जीवामृत का आपने रिजल्ट भी लिया, वो भी मैं हमको दिखाऊँगा। ये जीवामृत आपने तोलाराम जी ने बनाया है। मित्रों, वर्मी कंपोस्ट बनाने के लिए आपने यहाँ सीमेंट की एक छोटी सी डिक्की बना दी है। देखिए, चार बाई तीन की डिक्की है, इसके अंदर वर्मी कंपोस्ट बनाएँगे। मित्रों देखिए, यह राजस्थान की एसी, इसके अंदर मौसम गर्मी में ठंडी रहती है और ठंडी में इसमें यह गर्म रहती है, क्योंकि यह नेचुरल प्राकृतिक वनस्पति जो रेगिस्तान में इसको खींप कहते हैं, खीपड़ा कहते हैं खड़ी भाषा में, इससे बनी यह छप्पर, नीचे प्लास्टिक डाला है, ऊपर ये टहनियाँ, यहाँ की जो झाड़ी है बीकानेर में अक्सर पूरे वैसे राजस्थान में होती है, लेकिन अक्सर यहाँ बहुतायत में होती है, क्योंकि आप देख सकते हैं दूर दूर तक कहीं तो आपको रेत के टिल्ले दिख रहे हैं, सामने जो रेत के ऐसे टिल्ले दिख रहे हैं, यहाँ यह अक्सर बहुतायत में होता है। तो आप तोलाराम जी से जानेंगे आपने जो जीवामृत बनाया है इसकी प्रेरणा आपको कहाँ से मिली और आपने किन किन फसलों में दिया। और एक सामने साथ ही एक पौधा खड़ा है, इस पौधे की जड़ के अंदर देखिए जो भी सारा रॉ मटेरियल बचता है जीवामृत का वो इसके अंदर डालते हैं। ये देखते हैं अपन, ये सड़ी हुई गोबर है, एकदम काली सी कंपोस्ट हो चुकी है। अब देखते हैं इन्होंने जीवामृत जिस पौधे में डाला उसके क्या असर हैं, जानते हैं तोलाराम जी से। ये इसके सहारे एक छोटा सा पौधा खड़ा है, इसके अंदर भी जीवामृत छानकर जो डस्ट निकली थी वो यहाँ डाली गई है। मित्रों जानते हैं तोलाराम जी, आप बता रहे थे इसके अंदर मैंने जीवामृत का उपयोग किया, बताइए क्या परिणाम दिख रहा है आपको?
दो महीने पहले स्टार्ट किया है, दो महीने पहले ये जो शाखा निकली है वो एकदम सीधी थी। अब इसमें से हर शाखा में से देखो, एक शाखा में से पचास पचास शाखाएँ निकल रही है। ये इसी का परिणाम है जीवामृत की सैलरी का। हर शाखा में देखो अलग अलग टहनियाँ निकल रही है और इतना तेज़ी से वृद्धि कर रहा है, जैसे मेरे हाथ से ऊपर का ये ये सिर्फ दो महीने की बढ़वार है।
ये दो महीने की बढ़वार है।
हाँ।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छी स्थिति में आ गया पौधा। मित्रों देखिए तोलाराम जी बताते हैं, जब मैंने इसकी यहाँ डालियाँ कटिंग की थी, यहाँ कटिंग करने के बाद छोड़ दी और जीवामृत दे दिया था, तो देखिए जीवामृत देने के बाद देखिए पत्तों की कोमलता, देखिए पत्तों का कलर एकदम नेचुरली आ गया है। देख सकते हैं आप, एकदम नई नई कोपलें बहुत ही अच्छी स्थिति में आ गई है।
इस सर्दी में।
ये यहाँ देखिए आप, ये पत्तियाँ बहुत अच्छी स्थिति में आ गई है। ये नींबू का पौधा है, देख सकते हैं आप, इसके अंदर आपने बहुत ही अच्छा जीवामृत का परिणाम ले लिया है। अब वापस आते हैं जीवामृत की यूनिट की ओर, देखते हैं। तोलाराम जी, जो आपने ये जीवामृत बनाया है 1200 लीटर,
हम्म।
तो यह कितने क्षेत्रफल में दे दिया?
ये बारह सौ लीटर छः बीघा के लिए बनाया है।
आपने 1200 लीटर छः बीघे के लिए बनाया है।
हाँ ये तो एक ड्रम आज खाली हुआ तो आज नया बना दिया। वैसे मल्टीप्लाई वैसे चलता रहता है हमेशा के लिए।
अच्छा अच्छा, आप वैसा क्रियान्वित करते रहते हैं, जो खाली हो गया उसको वापस बना देते हैं।
हाँ वापस भर दिया।
आपके बार आप थोड़ा विशेष ध्यान रखिए, जो आप जीवामृत बनाते हो, जिस दिन को बनाते हो, यहाँ छाप दीजिए, टेप लगाकर यहाँ लिख दीजिए ये इस तारीख को बना है। दस दिन के बाद ये पूर्ण रूप से मल्टीप्लाई हो जाता है। आप इसको, ये गोबर ऐसा ना डालकर अगली बार आप इसके ऊपर कपड़ा बांध दें और गोमूत्र गोबर के साथ मिलाकर उसको हिलाते हिलाते पूरा छानकर अंदर चला जाए और जो डस्ट निकलती है, आपको बाद में ज़्यादा मेहनत नहीं पड़ेगी। आप पहले ही इसका गुणन करके इसको छान कर पहले डाल दें तो आपको ये जो मैं मित्रों दिखा रहा हूँ, ये जो गोबर ये ऊपर तैर रही है, बाद में इनको समस्या ना आए, ये बेहतर उपाय है। अक्सर बाद में आप इसके अंदर, जैसे मैं आपको बता देता हूँ किसान मित्रों, ये यहाँ इन्होंने पंपिंग सिस्टम लगा रखा है और छोटे से टुकड़े के अंदर एक 200 लीटर का जो बैरल था इसको फोड़ कर इसके अंदर आपने इसको खेत के अंदर ड्रिप के साथ इरिगेशन बनाकर देखिए, बहुत अच्छा सिस्टम, बहुत अच्छा जुगाड़ बनाया है। अक्सर किसान मित्र यहाँ वेंचुरी लगाते हैं स्प्रिंकलर के साथ, लेकिन यहाँ तो आपने पूरा सिस्टम ही प्रेशर के साथ दे दिया। ये यहाँ से खेत में पानी जाता है, आगे चने की बिजाई, चने की फसल है। और ये आपने देखिए मित्रों, ये आपने यहाँ उत्पाद बनाकर यहाँ से आपने ये मशीन से खेत में देने का प्रयास कर रहे हैं। और ये आपने जो बनाया है, ये कपड़ा बांध के, ये जीवामृत को छानने का है। एक बार थोड़ा दिखाइए मित्रों, देखिए ये तोलाराम जी का प्रयास है।
बाल्टी ले।
यह जीवामृत छानने का एक उन्नत तकनीक है, दिखाते हैं आपको। देखिए मित्रों, जीवामृत छानने के लिए आप इस बैरल को खाली करके यहाँ इसमें भर रहे हैं। ये अच्छी उन्नत सस्ती सुलभ टेक्निक है, विधि है। मित्रों, ये आज कुछ बीकानेर में मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर तोलाराम जी जुटे हैं। मित्रों, ज़रूर अपना समर्थन दीजिए, अपना विचार लिखिए, ताकि मैं अगली बार यहाँ आऊँ तो कुछ नया आपकी ओर से कुछ नया बता सकूँ। धन्यवाद मित्रों।